यति नरसिम्हानंद जैसे लोगों को ये दो कौड़ी के फर्जी लोग का बैकग्राउंड खंगाला जाना चाहिए कि ये लोग किस पृष्ठभूमि के हैं और कैसे ये अपने आप को महामंडलेश्वर कहता है। और ये जितने नफरती चिंटू हैं, साधु के वेश में लुटेरे हैं देश में, ये रावण और कालनेमी के लोग हैं, ये गोरे अंग्रेजों की नाजायज संतानें हैं। इंसान इंसान से नफरत करते हैं वो हिंदू हो ही नहीं सकता। जो हिंसा की बात कहता है वो हिंदू हो ही नहीं सकता। आज देखिए तिरुपति बालाजी में गाय की चर्बी, सुअर की चर्बी, मछली के तेल से निर्मित घी के प्रसाद, तो उस पर कोई चर्चा नहीं है। क्यों? तिरुपति बालाजी में कौन सा जिहाद है? ये कोई जिहाद नहीं है। देश के मुसलमान भाइयों से भी अपील करता हूँ, सारे तमाम देश के 140 करोड़ आवाम से, कुछ नफरती चिंटू जो विदेशी शक्तियों के हाथ में बिके हुए हैं, जो भगवा वस्त्र पहनकर हिंदू सनातन परंपरा के आस्था के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं, हिंदुओं का धर्म भ्रष्ट कर रहे हैं, उस पर कार्रवाई की बात न कह के ये जानबूझकर हिंदू मुस्लिम का एजेंडा भाजपा आरएसएस नीत सरकार ने ये दिया है। यही वो फर्जी साधु संत हैं जो अपने के हिंदुओं को जगाने की बात कह रहे थे। अरे मूर्ख, जागो, नींद से जागो।
जो माथे पर टीका लगाकर हाथ में कलावा पहनकर बात कर रहे हैं, तो ये अपमान नहीं है? भगवा का अपमान नहीं है? बाबाओं का अपमान नहीं है? हिंदू धर्म का अपमान नहीं है?
सुन लीजिए पहले, भगवा पांच चीजों के लिए जाना जाता है। हमारे शरीर पर भगवा वस्त्र नहीं है। जिस दिन मैं भगवा पहनूंगा, ये संसारिक मोह माया, सुख दुख, ये अपना पराया, ये सब छोड़ दूंगा। जिनके बाप दादा गोरे अंग्रेजों के तलवे चाटते थे, जो गोरे अंग्रेजों की दलाली और मुखबरी करते थे, आज वही लोग देश में फिर से नफरत की बात कहते हैं कि डीएनए में सावरकर का खून है, गोडसे का खून है, जो आज भी देश को तोड़ने का काम करते हैं।
देश में नफरती वीडियो एक के बाद एक सामने आते रहते हैं। हाल ही में यति नरसिंहा नाम के शख्स ने नबी की शान में गुस्ताखी करते हुए एक बयान दिया, जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर काफ़ी वायरल हुआ। देश भर में हंगामा भी हुआ। लेकिन सवाल ये है कि आखिर ये जो भाईचारा है, इसको बार-बार तोड़ने का प्रयास क्यों किया जाता है? इन तमाम बातों पर हम बात करेंगे। हमारे साथ पंकज श्रीवास्तव जी हैं, जो सामाजिक मुद्दों पर बेबाकी से अपनी राय रखते हैं। आ, पंकज जी, आपने भी इस तरह के वीडियो देखे होंगे और अब हाल ही में ये बयान देना नबी को लेकर, कभी मुसलमानों को लेकर, किस तरह की साजिश आपको इसके पीछे लगती है?
देखिए, इसके पीछे एक बहुत बड़ी साजिश, षड्यंत्र और प्रयोग है।
हम्म,
और ये जितने नफरती चिंटू हैं, साधु के वेश में लुटेरे हैं देश में।
हम्म, हम्म,
ये जिस तरीके से रामायण में अगर रावण भगवा वस्त्र पहनकर भिखारी बनकर नहीं जाता माँ सीता के पास, तो माँ सीता का अपहरण नहीं कर पाता। जिस तरीके से कालनेमी ने भगवा पहनकर प्रभु श्री राम का नाम लेकर हनुमान जी को दिग्भ्रमित करने की कोशिश की, ठीक उसी तरीके से कुछ नफरती चिंटू हर बात में हिंदू धर्म भगवा वस्त्र और हमारे हिंदू देवते देवी देवताओं को शामिल करते हैं। सबसे पहले देश की आवाम को हिंदू मतलब हिंद जो हिंसा और दू मने दूर, जो हिंसा से दूर रहे, जो त्याग तपस्या बलिदान क्षमा परोपकार की बात करे वो हिंदू है। और भगवा वस्त्र इन पांच चीजों पर आधारित है।
मतलब वो हिंदू नहीं है जो कह रहे हैं कि हिंदुओं को जगा रहे हैं, इन पर ना तुम खत्म हो जाओगे।
बिल्कुल नहीं, ये हिंदुओं को नहीं जगा रहे, ये रावण और कालेमी के लोग हैं, ये गोरे अंग्रेजों की नाजायज संतानें हैं। हिंदू धर्म मतलब चौरासी लाख योनियों के भरण पोषण करने वाला। आप देखते होंगे हमारे सनातन हिंदू परंपरा में पेड़ पूजने की परंपरा है, सांप को पूजने की परंपरा है, चूहों को पूजने की परंपरा है, गाय को पूजने की परंपरा है, कुत्तों को पूजने की परंपरा है, पक्षियों को दाना डाला जाता है, चींटियों को खिलाया जाता है। तो ये सब जो प्रक्रियाएं हैं, पूजा पद्धति हमारे धर्म में है। हम पीपल में जल चढ़ाते हैं। क्यों चढ़ाते हैं? कि पीपल 24 घंटा ऑक्सीजन देता है और उस जल में हम गुड़, तिल, चावल, जौ चढ़ाते हैं। जो वहाँ कीड़े मकोड़े हैं उनका भरण पोषण होता है। चूंकि इस चौरासी लाख योनियों में इंसान ही एक ऐसा प्राणी है जो सबका भरण पोषण करता है। हिंदू धर्म चौरासी लाख योनियों के भरण पोषण की बात कहता है, उसके पालन की बात कहता है। और जो लोग इंसान इंसान से नफरत करते हैं वो हिंदू हो ही नहीं सकता। जो हिंसा की बात कहता है वो हिंदू हो ही नहीं सकता। अब आप आइए, आपने देखा होगा देश के स्वतंत्रता संग्राम सेनानी देश की आज़ादी की लड़ाई लड़ रहे थे। आपने अठारह सौ सत्तावन के सिपाही विद्रोह के बारे में भी सुना होगा। उस समय हिंदुओं के लिए गाय की चर्बी से निर्मित कारतूस दिए जाते थे। मंगल पांडे जी ने नेतृत्व किया था। मुसलमानों के लिए सुअर की चर्बी दी जाती थी कारतूस में। उस समय सिपाही विद्रोह हुआ। क्यों हुआ? आज देखिए तिरुपति बालाजी में गाय की चर्बी, सुअर की चर्बी, मछली के तेल से निर्मित घी के प्रसाद, तो उस पर कोई चर्चा नहीं है। क्यों? यही वो फर्जी साधु संत हैं जो अपने के हिंदुओं को जगाने की बात कह रहे थे। अरे मूर्ख, जागो, नींद से जागो। उसी तिरुपति बालाजी में चौदह सौ से पंद्रह सौ टन छह महीने में घी लगता है और उस घी की गुणवत्ता की जांच नेशनल डेयरी बोर्ड करता है। जिस मशीन के द्वारा जांच की जाती है उसकी कीमत नब्बे से पंचानवे लाख है।
पर इस पर भावनाएं आहत नहीं हुई, क्यों नहीं हुई?
ये जानबूझकर चंदा दो धंधा लो, ये जांच का विषय है।
क्यों नहीं जांच हो रही है? और तो और पौने दो आंख वाला कानिया लाला हरामदेव, जिसके दिव्य कांति मंजन में कैटल फिश, समुद्री झाग, हड्डियों के चूरन पाए जाने की खबरें लगातार आ रही है मीडिया में, तो जब उस पर हमें जांच करनी चाहिए, उस पर चर्चा करनी चाहिए, कौन ऐसे लोग हैं जो भगवा वस्त्र पहनकर हिंदू सनातन परंपरा के आस्था के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं, हिंदुओं का धर्म भ्रष्ट कर रहे हैं, उस पर कार्रवाई की बात न कह के ये जानबूझकर हिंदू मुस्लिम का एजेंडा भाजपा आरएसएस नीत सरकार ने ये दिया है। यति नरसिम्हानंद जैसे लोगों को, ये दो कौड़ी के फर्जी लोग, इनका बैकग्राउंड खंगाला जाना चाहिए कि ये लोग किस पृष्ठभूमि के हैं और कैसे ये अपने आप को महामंडलेश्वर कहता है। इन लोगों की जांच की जानी चाहिए। आज सवाल है, आप रह, बात कर रहे थे कि जहां हिंदुस्तान में हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई बौद्ध जैन हम सब आपस में भाई हैं, और ऐसे में भाई को भाई से जुदा करने वाला वो गोरे अंग्रेजों का दलाल, मुखबिरों की टोली, जो काम डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी गोरे अंग्रेजों ने लाया था आज़ादी की लड़ाई को कमज़ोर करने के लिए, जिनके बाप दादा गोरे अंग्रेजों के तलवे चाटते थे, जो गोरे अंग्रेजों की दलाली और मुखबरी करते थे, आज वही लोग देश में फिर से नफरत की बात कहते हैं जब देश आज़ाद हुआ।
पर आप जो पर आप जो माथे पर टीका लगाकर हाथ में कलावा पहनकर बात कर रहे हैं, तो ये अपमान नहीं है? भगवा का अपमान नहीं है? बाबाओं का अपमान नहीं है? हिंदू धर्म का अपमान नहीं है?
सुन लीजिए पहले, भगवा पांच चीजों के लिए जाना जाता है।
हाँ,
हमारे शरीर पर भगवा वस्त्र नहीं है।
नहीं है,
जिस दिन मैं भगवा पहनूंगा, ये संसारिक मोह माया सुख दुख ये अपना पराया ये सब छोड़ दूंगा।
सब छोड़ दूंगा।
भगवा पांच सिद्धांतों पर आधारित है। भगवा वही धारण कर सकता है जो त्याग तपस्या बलिदान क्षमा परोपकार की बात कहता हो, जो नफरत की भाषा करता हो। अगर उसने भगवा पहना तो वह रावण और कालनेमी की नाजायज औलादे हैं।
वो तो ये कह रहे हैं ना, जिहाद के खिलाफ हम लड़ रहे हैं, ये जिहाद, लैंड जिहाद, लव जिहाद।
कोई जिहाद, अरे सुन तो लो यार, तिरुपति बालाजी में कौन सा जिहाद है?
हाँ,
दिव्य कांति मंजन बोले दो आंख वाला कानिया लाला रामदेव का जो मंजन है उसमें कौन सा जिहाद है? ये कोई जिहाद नहीं है। देश के मुसलमान भाइयों से भी अपील करता हूँ, सारे तमाम तमाम देश के 140 करोड़ आवाम से कुछ नफरती चिंटू जो विदेशी शक्तियों के हाथ में बिके हुए हैं, जो गोरे अंग्रेजों के दलाल और मुखबिर हैं, जो जिनके पुरखे जिनके बाप दादा गोरे अंग्रेजों के दलाली और मुखबरी करते थे, जो डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी गोरे अंग्रेजों ने लाई थी, आज उसको अमली जामा पहनाने का काम जो लोग कर रहे हैं वो निश्चित तौर पर उस ब्रिटानिया हुकूमत के दलाल और मुखबिर हैं। उनके डीएनए में सावरकर का खून है, गोडसे का खून है, जो आज भी देश को तोड़ने का काम करते हैं।
आपने वीडियो नहीं देखे थूक जिहाद के?
अरे भाई सुन नहीं रहे यार, वो चाहे हिंदू हो या मुसलमान, जो भी लोग कुकृत्य करता है उसको भारत के संविधान के हिसाब से सजाए मौत की सजा मिलनी चाहिए, उसे फांसी मिलनी चाहिए।
हाँ,
ये देश जितना हिंदुओं का है, जितना मुसलमानों का है, उतना ही बौद्धों, जैन और सिख ईसाइयों का भी है। जो भारत का नागरिक है वो भारत का हर संपत्ति पर उसका समान अधिकार है। ये सारा घटनाक्रम समझिए कौन लोग हैं जो इस एजेंडा को चलाते हैं। एक विरोध करने वाले लोग और एक पक्षधर लोग, ये सरकार के एजेंट के तौर पर हैं। ये सरकार आखिर कार्रवाई क्यों नहीं करती है? सरकार ऐसे नफरती लोगों पर, चाहे वो हिंदू समाज का हो, मुसलमान समाज का हो, जो देश के संविधान को नहीं मानता, जो देश की आवाम को नहीं मानता, वैसे लोगों को सजाए मौत की सजा मिलनी चाहिए, फांसी की सजा होनी चाहिए।
पर जो देरी होती है, जैसा विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं, तो क्या इसके पीछे वजह क्या लगती है आपको?
देखिए, पूरे हिंदुस्तान के आवाम से हमारा हाथ जोड़कर विनती है, आप किसी भी धर्म के नफरती चिंटुओं पर ध्यान न दें। ये देश हमारा और आपका है। जैसे आप अपने घर को सजाते हैं, संवारते हैं, जैसे परिवार में पारिवारिक सौहार्द बनाते हैं, ऐसे ही ये देश हमारा आपका परिवार है। हम और आप अमन भाईचारे से रहेंगे, देश को मजबूत करेंगे। हमें इजराइल से सीखना चाहिए कि कैसे इजराइल का टेक्निक पेजर में ब्लास्ट कराने की क्षमता रखता है, इजराइल कैसे अपने दुश्मनों पर हमला करता है। तो वो तकनीकें हिंदुस्तान में ईजाद होनी चाहिए। हमें चाइना से औद्योगिक क्रांति की बात सीखनी चाहिए, हमें अमेरिका से सुपर पावर बनने की वो सीख लेनी चाहिए। जो भारत विश्वगुरु था कई हजार साल पहले। देखिए, नफरत सिखाकर, हमारे बच्चों का रोजगार छीनकर, हमारा स्वास्थ्य का अधिकार छीनकर, शिक्षा का अधिकार छीनकर, शिक्षा वो शेरनी का दूध है, जो पिएगा वो दहाड़ेगा। सरकार शिक्षा के बजट में कटौती कर रही है, जहां जनसंख्या के हिसाब से देश में medical college, engineering college, university college, school का निर्माण होना चाहिए, वहां मदरसों की बात, कब्रिस्तान की बात, हिंदू और मुसलमान की बात नहीं होनी चाहिए।
पर ये ये तो समाज को सुधारने की तरफ है ना कि मदरसों का जो जाके संचालन देखना है, कौन चला रहा है, कैसी पढ़ाई हो रही है, ये सारी चीज़ें तो उसका अधीन है।
मैं तो कहता हूं पूरे देश में जो अलग अलग शिक्षा के नाम पर अकादमी खुला हुआ है, पंजाबी अकादमी, हिंदी अकादमी, भोजपुरी अकादमी, मैथिली अकादमी, ये सारे सिस्टम खत्म करके एक शिक्षा का केंद्र होना चाहिए। और जो रीजनल भाषा है, जैसे कोई मैथिली जानता है, कोई भोजपुरी सीखना चाहता है, तो वो रीजनल लैंग्वेज के नाम पर एक 200 नंबर का पढ़ाई होनी चाहिए कि 200 क्वेश्चन नंबर का क्वेश्चन हो, ये पूरे देश में लागू। आप उर्दू जानते हैं तो 200 नंबर का उर्दू आप रख सकते हैं, कोई बंगाली जानता है तो बंगाली भाषा पढ़े, पंजाबी जानता है पंजाबी पढ़े, कोई कन्नड़ जानता है, असमिया जानता है, तेलुगु जानता है, तमिल जानता है, तो वो अलग चीज़ें हैं। लेकिन सबसे बड़ा चीज़ है मैथ, साइंस, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, ये जो चीज़ें हैं ये सबके लिए समान रूप से शिक्षा व्यवस्था होनी चाहिए। एक समान शिक्षा नीति लागू होना चाहिए, जहां देश के मंत्री का बेटा, जहां अफसर का बेटा, जहां किसान का बेटा, जहां मजदूर का बेटा पढ़े, उस दिन शिक्षा माफियाओं का व्यापार खत्म हो जाएगा। शिक्षा माफिया सत्ताधारी दल के एजेंट के तौर पर काम करते हैं। मैं इसीलिए सभी पार्टी के नेताओं से कहता हूं कि आप देश में एक समान शिक्षा नीति लागू करके देखिए, एक समान स्वास्थ्य नीति लागू करके देखिए, आप जब देखेंगे तो इसका परिणाम जो आएगा वो भारत फिर से विकसित, जो पुराना हमारा इतिहास रहा है, गौरवमयी इतिहास, सम्राट अशोक के समय का इतिहास, जहां भी सम्राट अशोक ने झंडे गाड़े वो हमारा ज़मीन कहलाता था। हमारे यहाँ विश्व के कई देशों से लोग पढ़ने आते थे। आज भी भारत में किसी भी चीज़ की कमी नहीं है, लेकिन हमारे यहाँ के जो भ्रष्ट नेता हैं, जो गोरे अंग्रेजों के दलाल और मुखबिर हैं, उन्होंने हमारी सारी सिस्टम को फेल्योर कर रखा है।
एक आखिरी सवाल, यति नरसिंहानंद के बयान से समाज में क्या मैसेज जाता है और किस तरह की कार्रवाई होनी चाहिए?
देखिए, ये बयान तिरुपति बालाजी में जो गाय की चर्बी, सुअर की चर्बी, मछली के तेल और पौने दो आंख वाला कानिया के जो दिव्य कांति मंजन में कैटल फिश, समुद्री फेन, हड्डियों के चूरन पाए जाने की खबरें हैं, उस पर विराम लगाने के लिए इस तरीके के बयान दिलाए गए हैं। भाजपा एक सर्कस है। भाजपा में प्रज्ञा ठाकुर, अनुराग ठाकुर, गिरिराज सिंह जैसे तमाम लोग हैं जो समय समय पर जब भी मुद्दे कोई हावी होते हैं तो अनर्गल बयान दिया जाता है और फिर दूसरी पक्ष में वो अपने ही लोगों से, भाजपा आरएसएस का कहना है दोस्त भी अपना और दुश्मन भी अपना, ये जानबूझकर एजेंडा चलाते हैं। इस एजेंडा से पूरे हिंदुस्तान के लोगों को सचेत रहने की ज़रूरत है। हम भूख सबको लगती है, चाहे वो हिंदू हो या मुसलमान हो, बीमार सब होता है, चाहे वो हिंदू हो या मुसलमान हो।